हलो फ्रेंट्स वेलकम टो टॉपिक एक्सप्लेंग दोस्तों आज की वीडियों हम लोग जानेंगे सेंटल डिपोजिट्री के बारे हैं देखिए दोस्तों हमारे देश में दो ही डिपोजिट्री हैं पहला है नेशनल डिपोजिट्री और दूसरा है सीडी असल यानि सेंटल देख सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो हम लोग जानेंगे कि CDSL क्या है और क्या है CDSL के फायते चलिए सुरुवात करते हैं दोस्तों सबसे पहले CDSL का फूल फॉर्म होता है सेंटर डिपोजिटरी सर्विसेस लिम्टेड देखिए दोस्तों CDSL के स्थापना फरवरी 1999 हुई थी और इसको सेवी के द्वारा यानि सेवी को सेक्योर्टी एक्सचेंज बोर्ड आफ इंडिया के द्वारा मैनेज किया जाता ठीक है मानता प्राप्त यानि उसके द्वारा और CDSL का मुख्याला यानि जो हेड़कौर्टर मुंबई में महारा एक सत्तार में बनाष्ट में तो आए Impact Student लेक्टर चाना सब्करूर्ण फांट में सुरेंट के आप आगे वीडियोम लोग जानेंगे उसेरे कार तो अब चलिए देखते हैं कि cdsl के क्या क्या फायदे हैं देखिए दूस्तों पहला फायदा यही है कि cdsl के दोरा दोस्तों cdsl का पूरा का पूरा गाम nsdl के ही जैसा nsdl पहली security है और यह cdsl दूसरा security deposit है देखें cdsl के सब्सक्राइब निवेस करना चाहते हैं आप पुरी दुनिया से कहीं से इंटरनेट के माध्यम से ट्रेडिंग कर सकते हैं इसलों दोस्तों निवेसकों को ट्रेडिंग में अधिक परसानी का सामना नहीं करना पड़ता है CDSL में फंड, ट्रांसपर, सिक्योर्टीज को पंजी करन तुरंती ही हो जाता है यानि इसमें बिल्कुल टाइम ओम लगता नहीं है पहले क्या होता था इलेक्टरानिक पोजिट्री आने से पहले इस काम में चार से पांच मैंने का टायम लगता था आपका अकाउंट ओपन होता था फिर आपको कागजी का रवाई काफी होता था इससे काफी परसान ही होती थी निवेसकों को अब देखिए सेयर मार्केट में बेहतर संचार की सुविधाय उपलब्द कराता है और सीडी इसमें निवेसकों के ट्रेडिंग लागत को भी कम करता अब जलिए देखते हैं कि सीडी असल के कार क्या क्या है पहला कार रही है कि जो निवेसक इनको डीमेट अकाउंट करवाना सबसे बड़ी ब्रोकर होते हैं उनके मादधम से लोग डिमेट अकाउंट ओपेन करते हैं अब सीडी असल निवेसकों के सेयर हो गया सब्से चीज़ की सिक्योर्य को रहा है सब सक्राइब tuh सब्सक्राइक को किसी की सिर्टी ले काउंड रहा है तेहां पे आपको इन सब की सिक्योर्टी होती है वह सीडिया सवल के दानिक रूप में कि रिकारड हो सरम में बिना किसी का रवाई के अब देखिए CDSL का उद्देश क्या क्या है CDSL का पहला उद्देश से ही है CDSL Depository का मुख के उद्देश है निवेसकों की प्रतिभूतियों के Electronic के रूब में जमा करना यानि उनके जो भी सेयर है Bond Adventure इन सब को Electronic रूब में जमा करना CDSL का उद्देश भारती पूजी बजार्म निवेसकों और इस्टाक ब्रोकरों को नमीनतम प्रदोग की पढाली है जो भी नए नए टेकनोलाजी आ रहे तुरंद के तुरंद इससे अपडेट कराना CDSL का मुख का उद्देश है CDSL का उद्देश भारती पूजी बजार में होने लागत को कम करना है जो भी लागत है उनको ज़्यादा ज़्यादा कम करना है लागत को कम करना और दक्षता को बढ़ाना है आप आथानी से मैनेज कर पाए उसको सीडे सलग का उद्धिस भारति बित्ती वजार में काघगी कारवाई को खतम करके पूरा कांद कम्प्यूटराइज्ट हो गया पहले क्या था कि काघगी कारवाई होता हुए उसमें बहुत